हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। RWS GURU YouTube channel में स्वागत है आपका। reasoning का पोर्शन लेकर आ चुका हूँ। आपको पता होगा सुपर सीरीज मैंने चला रखी है reasoning की। जिन बच्चों को reasoning में प्रॉब्लम है उन बच्चों को reasoning ऐसी करा दूंगा जिससे आपको पता चले कि हाँ हमारी reasoning हो चुकी है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो रहने वाली है। चलिए गाइस शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है। इसी तरीके से एक सीरीज आपको दी जाएगी। ऐसी सीरीज मैं लेकर आता हूँ, हर सीरीज जिसमें आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आती है तो मैं शॉर्ट ट्रिक से आपको समझा सकूँ उस चीज़ को। तो एक सीरीज में आपको सबसे पहले बच्चे बहुत सारे कंफ्यूज हो जाते हैं कि आप गैप निकालते हैं। मैंने बताया था 99% सवाल आपके गैप से हो जाएंगे अगर आपकी नंबर सीरीज आती है। नंबर सीरीज में आप गैप से कर सकते हैं, लेकिन कुछ सीरीज में एक परसेंट में इस तरीके के सवाल में लगते हैं, वो उस तरीके के सवाल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए 121 और दो सौ तिरपन, तीन सौ चौहत्तर और आपके चार सौ पचानवे। आपको लग रहा होगा कि यहाँ से लगता होगा कि कोई वर्ग संख्या है या कोई क्यूब संख्या इसमें चल रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको सिंपल बताना चाह रहा हूँ मैं। देखिए यहाँ पे आप एक और एक यहाँ पे जोड़ेंगे तो ये दो प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद आप दो और तीन जोड़ेंगे तो पाँच प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद आप चार और तीन जोड़ेंगे तो सात मिल जाएगा। उसके बाद चार और पाँच आप जोड़ेंगे तो आपको नौ मिल जाएगा। यानी कि लास्ट वाली और पहले वाली संख्या को जोड़कर बीच वाली संख्या जो है प्राप्त करी जा रही है। तो इसमें एक ही ऑप्शन ऐसा है कि छः और पाँच दोनों को जोड़ के यहाँ पे ग्यारह आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है बच्चों। ऐसा भी नियम आ सकता है आपके एग्जाम में, तो इस नियम को भी अपने माइंड में या आप कहीं भी नोट डाउन कर सकते हैं। इस तरीके से पढ़ने, अगर आप इस तरीके से पढ़ोगे, अपने नोट डाउन करोगे कि इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है और आपके माइंड में वो क्लिक है, और आप जैसे ही एग्जाम में बैठेंगे तो आप एकदम समझ जाएंगे कि इस क्वेश्चन में ऐसा भी हो सकता है, और आप उसे लगा के देखेंगे और आपका आंसर आपका आ जाएगा और आप सवाल ठीक कर पाएंगे। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में है आपका सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आकृतियां करती हैं जिसमें आपकी विपरीत होती हैं, जो मोड़कर कागज़ बनाई जाती हैं या मोड़कर पासा बनाई जाती हैं, बहुत सारी आकृति सी होती हैं। तो आज इसको भी देख लेते हैं। देखिए बच्चों मैंने आपको पहले ही बताया था अपोजिट जो होते हैं उनको हमें क्या देखना है। यहाँ पे मैं अगर मैं यहाँ पे मैं इस चीज़ को देखता हूँ तो ये आपका अपोजिट है। यहाँ पे यहाँ पे ये ये सारी चीज़ें जो है अपोजिट हैं, और अपोजिट का मतलब यही है कि आपको ये जो अपोजिट है दोनों इस तरीके से करनी है कि आप बहुत सारे बच्चों को इसमें पता नहीं होगा कि के विपरीत क्या है। बहुत सारे बच्चे इसी में कंफ्यूजन है, और इस कंफ्यूजन के लिए आज मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता दूंगा। यहाँ पे देखिए बी और एन ये क्या है, पहले मुझे पता करना है कि के किसके विपरीत है। अब यहाँ तो एक एक आ रहा है तो आपको पता चल रहा है कि ये के तो है ही, के के विपरीत क्या होगा बच्चों, तो आप पी लगा सकते हैं या एन लगा सकते हैं, लेकिन नहीं, आपको ये देखना है कि यहाँ से ये जो है एक इस तरीके से यहाँ वो बना हुआ है तो के आपके विपरीत हो जाएगा, एल के के आपके एल विपरीत हो जाएगा, यहाँ पे एल आ जाएगा। अब आपको ये पता चल गया। उसके बाद बी जो है एन, बी जो है सी के विपरीत हो जाएगा, बी जो है सी के विपरीत हो जाएगा और आपका एन के विपरीत पी हो जाएगा। तो आप तीनों चीज़ें आपने यहाँ पे कवर कर ली हैं। अब आप कैसा भी क्वेश्चन हो आप उसे चुटकी में कर सकते हैं। किस तरीके से बताता हूँ आपको। इसने पूछा है बनाई जा सकती है, आकृति बनाई जा सकती है। देखिए के और एल विपरीत हैं, के और एल विपरीत हैं, अब इसमें देखना है के और एल विपरीत हैं तो ये तो बनाई नहीं जा सकते क्योंकि ये तो एक सतह पे आ रहे हैं, तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पे खत्म हो जाता है। उसके बाद बी और सी एक दूसरे के विपरीत हैं। अब बी और सी विपरीत है लेकिन यहाँ पे तो बिल्कुल साथ में बैठे हुए हैं ये, तो ये भी आपका खत्म हो जाता है पोर्शन। बात करते हैं आगे, इसमें अब देख लीजिएगा आप एन और पी एक दूसरे के विपरीत हैं भाई साहब, ये दोनों एक साइड में बैठे हैं तो ये भी नहीं हो सकता आपका आंसर। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप पी बी पी और बी और एल ये सारे ही आप विपरीत हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जिससे आप ये आकृति बना सकते हैं। इस तरीके से बच्चों सवाल अगर आप करेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ आपका सवाल गलत नहीं होगा। उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है जो बच्चे बोलते हैं सर हम सवाल कर लेते हैं लेकिन हमें सही करना नहीं आता, हमें धरना नहीं आता, हमें वो बिल्कुल कंप्लीटली ये नहीं सोच पाते हम उसमें कि हमारा आंसर क्या होगा। तो हमारी वीडियो देखकर अगर आप हमारे चैनल पे आए हैं तो मैं गारंटी देता हूँ ये चीज़ आपकी खत्म हो जाएगी और गारंटी से आप हंड्रेड परसेंट कह पाएंगे कि हमारा सवाल सही है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ए बी का पिता है। ऐसे सवालों को किस तरीके से करना है आपको यहाँ बताता हूँ। यहाँ पे ए जो है बी का पिता है, ए जो है बी का पिता है, यानी कि बी को हम यहाँ पे रखते हैं, पिता हम ऊपर रखते हैं, तो बी ए का जो है बी जो है बी का पिता है ए, ए जो है पिता है, और ये प्लस का चिन्ह लगा दो यहाँ पे, मेल है, ठीक है, यहाँ पे आपको लिखना है पिता, ये पिता हो गए। उसके बाद बोल रहा है बी जो है सी की पुत्री है, बी जो है सी की पुत्री है, बी सी की पुत्री है तो सी को मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ, यहाँ पे ये जो है ये पुत्री हो गई तो माइनस लगा देते हैं। अब यहाँ इसका पिता तो हो गया, तो तीसरा क्या हो सकता है, उसकी माता हो सकती है, तो यहाँ पे ये पुत्री है, इसको लगा दीजिए पुत्री। अगर ये पुत्री है तो ये इसका पति होगा, यहाँ पे पति लगा सकते हैं आप। उसके बाद चलते हैं, डी जो है बी का भाई है, बी का जो भाई है वो कौन है, डी है भाई, ये डी जो है भाई है, जब भाई है तो ये प्लस कर दो यहाँ पे। ये आपको किस लिए करनी है, ताकि आप पता कर पाएँ कि मेल और फीमेल कितने हैं। इसमें कई बार सवाल में मेल फीमेल भी पूछ लेता है। तो बी का भाई है, एन जो है सी की बहन है, एन जो है सी की बहन है, इसकी कोई बहन है एन, ये सी की बहन है, यहाँ पे आप बहन लिख सकते हैं, सी की बहन हो गई। उसके बाद पूछा है एन से किस प्रकार संबंधित है बी, बी जो है एन से किस प्रकार संबंधित है, किसका तीर लगा है एन से, एन से ये किस प्रकार संबंधित है, उस तरह को आपको तीर लगाना है। अब यहाँ देखिए ये इसकी मौसी हो जाएगी, ये डायरेक्टली इसकी मौसी हो जाएगी या भतीजी आपका बता दूं यहाँ पे। अब ये जो है इसका क्या है बच्चों, ये इसका पिता है। अब ये इसका पिता है तो ये इसकी माता होगी। अब माता की बहन, माता की बहन क्या लगती है बच्चों, ये पूछा है बी जो है एन से किस प्रकार संबंधित है। अब माता की बहन, अब बी एन से किस प्रकार संबंधित है, माता की बहन क्या लगती है बच्चों, मौसी लगती है। और इसने पूछा है ये इसकी क्या लगेगी, तो ये मौसी लगती है, लेकिन ये तो इसकी क्या लगेगी, पुत्री ही लगेगी ना, यानी पुत्री लगेगी, या ये वाली ये तो ये पुत्री ही लगेगी, क्योंकि अगर आप इससे तीर लगेंगे, ये देखना चाहती है इसकी मौसी, तो ये क्या है, इसकी पुत्री ही होगी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए इसमें बताने हैं आपको, तो सिंपल है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अगर आप छः की क्यूब करेंगे तो दो सौ सोलह होती है बच्चों, माइनस वन कर देंगे दो सौ पंद्रह प्राप्त हो जाएगा। उसी प्रकार अगर आठ की क्यूब आप करते हैं तो आठ की क्यूब कितनी होती है बच्चों, पाँच सौ बारह होती है, माइनस वन करोगे तो पाँच सौ ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
चलिए गाइज ये वाला क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ आपको शुरुआत में ही। तो ये थे आज के हमारे टॉप फाइव क्वेश्चन। तो गाइज आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।